नमस्कार वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की जापान में चाकू से किये गए हमले में 19 लोगों की मौट जापान में मानसिक रूप से अक्षम लोगों के एक देखभाल केंडर पर एक व्यक्ती ने चाकू से हमला कर दिया जिसमें कम से कम 19 लोगों की मौट हो गई स्थानी अगनी शमन विभा के एक प्रवक्ता ने बताया कि टोक्यो से 50 किलोमीटर दूर सागा मिहारा शहर में हुए इस हमले में 25 अन्य लोग खायल हो गए हैं जिनमें से 20 की हालत गम भीर है 26 वर्षी हमलावर बाद में पुलिस थाने पहचा और उसने अधिकारियों के सामने स्वीकार किया कि ये हमला उसने किया है उसने बताया कि वो केंदर का एक पूर्व कर्मी था असाही शिंबून समाचार पत्र ने पुलिस के हबाले से बताया कि संदिक्ध ने कहा सभी निशक्त जन खत्म हो जाने चाहिए कीर्ती आजाद की पत्नी बोली भाजपा ने की नाइनसाफी निलंबित भाजपा नीटा कीर्थी आजाद की पतनी पूनम ने कहा कि नवजोच सी सिद्धू की तरह ही पार्टी ने उनके और उनके पती के साथ नाइनसाफी की इस तरह की अटकले हैं कि भाजपा की दिल्ली इकाई की प्रवक्ता और तीन बार भाजपा की राश्ट्रिय कारेकारिणी की सदस से रह चुकी पूनम आम आदमी पार्टी से जुड़ सकती है उन्होंने कहा कि सिद्धु जी जो कह रहे हैं वो पूरी तरह सही है पार्टी ने उनके साथ अन्याय किया वो अमरत सर से कई बार जीत कराये देश भर में पार्टी के लिए प्रचार किया और पार्टी के दिल्ली प्रभारी थे उसी तरह पार्टी ने मेरे और कीर्थी जी के साथ नाइन साफी की है किंग फिशर का बयान 6,000 करोड का रिंट चुकाने की जिम्मिदारी नहीं संकत में फसे कारुबारी विजय मालिया की किंग फिशर एरलाइन्स लिमिटेड ने कहा कि वे रिंट देने वाले बैंकों के समूँ को 6,000 करोड रुपे रिंट चुकाने के लिए जिम्मिदार नहीं है क्योंकि बैंकों ने दोनों पक्षों के बीच हुए मास्टर रिंट पुनरगठन समझोते के नियम शर्टों का उलंगन किया और इससे कंपनी के कारुबार को बेकार नुकसान उठाना पड़ा रिंट वसूली नियाधिकरन द्वारा मालिया और उनकी कंपनी से 6,000 करोड रुपे की वसूली के लिए बैंकों द्वारा दायार की गई मूल याचिका पर सुनवाई को फिर से शुरू करने के दौरान किंग फिशर के वकील ने कहा कि बैंकों द्वारा समझोते की शर्टों का उलंगन करने के चलते नियाधिकरन को बैंकों की याचिका खारिस कर देनी चाहिए